नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो मित्रों हो जाइए सावधान, क्योंकि मात्र तीन दिनों में आपको आपके हर एक सब्र का फल मिलने वाला है। मित्रों आपकी किस्मत का पासा पलटेगा और सुनहरे अक्षरों में लिखा गया है आपका भाग्य। जी हाँ मित्रों, अगले तीन दिन आपकी ज़िंदगी के बहुत महत्वपूर्ण दिन होने वाले हैं। मित्रों अगर देखा जाए तो अगले तीन दिन में आपकी ग्रह स्थितियां आपके लिए विभिन्न प्रकार के लाभों की रचना कर रही है। तो मित्रों कैसे रहेंगे यह तीन दिन, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं, क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो चलिए मित्रों, सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। मित्रों वीडियो में बताई गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से, बड़े ही गौर से सुनिएगा, क्योंकि ऐसा वीडियो और ऐसी बातें जो ग्रह स्थितियां आपके लिए निर्माण कर रही है, बार-बार नहीं करती है। तो चलिए आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बढ़ते हैं अगले बहत्तर घंटे यानी कि तीन दिनों के महत्वपूर्ण राशिफल की ओर। तो मित्रों ध्यान से सुनिएगा कि आपके लिए यह समय जो है थोड़ा सा व्यवस्था भरा रहेगा, क्योंकि कार्य क्षेत्र में आपको कुछ अत्यधिक जिम्मेदारियां सौंपी जा सकती है जिनके कारण आप परेशान रहेंगे। और मित्रों जो जिम्मेदारियां आपको सौंपी जा रही है, यह जिम्मेदारियां कोई छोटी मोटी जिम्मेदारियां नहीं है। संतान को यदि आप किसी कार्य को सौंपेंगे तो वह उसे पूरा करके ही देंगे और जिससे आपका मन भी प्रसन्न रहेगा। यदि आपका किसी संपत्ति का विवाद लंबे समय से चल रहा था तो वह भी समय रहते समाप्त हो सकता है। और आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि अपने भाइयों से परस्पर प्रेम मिलेगा, जिसके कारण आपका प्रेम और गहरा होगा और अपने किसी मित्र के लिए कुछ रुपयों का इंतजाम करना पड़ सकता है। यदि आप किसी परिजन के घर मेल मिलाप करने जाएं तो उन्हें आपको ताल मोल कर बोलना बेहतर रहेगा। वही मित्रों आपकी सेहत के हिसाब से देखें तो यह जो समय है थोड़ा सा नरम तो थोड़ा सा गर्म रहेगा, क्योंकि आपको कोई पेट से संबंधित दिक्कतें हो सकती है। और यदि आपने किसी के बहकावे में आकर कोई निर्णय लिया तो बाद में वह आपके लिए परेशानी खड़ी कर सकता है। इसलिए जो भी निर्णय लेना है स्वयं सोच समझ कर लें और स्वयं के निर्भर पर लें। छोटे व्यापारियों को अपने धन का निवेश करने से बचना होगा, क्योंकि मित्रों बचना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। लेकिन आपको अपने रुके हुए कार्यों को भी देखना होगा, नहीं तो आपका कोई कानूनी कार्य लंबे समय के लिए टल सकता है। और परिवार में किसी वरिष्ठ सदस्य के रिटायरमेंट होने के कारण परिवार में पार्टी का आयोजन भी हो सकता है, तो छोटे बच्चों के लिए आप कोई उपहार लेकर भी जा सकते हैं। वहीं मित्रों आपको बता दें कि यह जो समय है भाग्य के दृष्टिकोण से भी उत्तम रहने वाला है। क्यों? क्योंकि आप संतान से यदि नौकरी की परीक्षा की तैयारी करा रहे थे तो उसमें उन्हें सफलता मिल सकती है। अब बिजनेस में आपको किसी वरिष्ठ सदस्य या किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह करना पड़ सकता है। आप कोई ऐसा काम करेंगे जिससे आपके परिवार का नाम रोशन होगा। आपको अत्यधिक धन लाभ के चक्कर में अपने धन को गलत जगह निवेश करने से बचना होगा। और यदि आप अपने ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति को धन उधार दिया था तो वह आपको वापस मिल सकता है। नवविवाहित जातकों के बीच कोई विवाद खड़ा हो सकता है जिसे परिवार के सदस्यों द्वारा ही निपटाया जाएगा। और मित्रों ध्यान रखिएगा कि आपके लिए कुछ कठिनाइयां भी सामने आएगी, लेकिन इन कठिनाइयों से आपको घबराना नहीं है। यदि आप अपने कुछ व्यवसाय की योजनाओं को लॉन्च करेंगे तो वह भी आपको मन मुताबिक लाभ नहीं दे पाएंगे, लेकिन फिर भी आपको धैर्य रखकर काम करना होगा। आप अपनी दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भी कुछ व्यय करेंगे। यदि आप जीवन साथी के लिए कोई उपहार लेकर तो उसमें अपनी आय को ध्यान में रखकर व्यय करें। जी हाँ, क्योंकि कभी-कभी होता यह है कि आप ज़्यादा व्यय करते हैं, इस वजह से आपको ज़्यादा आर्थिक नुकसान होता है और ज़्यादा खर्चा करना आपके लिए उचित नहीं है। मित्रों, राजनीति में जो लोग लंबे समय से हाथ आजमा रहे हैं उन्हें पार्टी द्वारा कुछ कार्य सौंपा जाएगा। कार्य क्षेत्र में आपके गुप्त शत्रु प्रबल भी रहेंगे, तो आपको चारों तरफ पैनी नजर रखनी होगी। और मित्रों आपको बता दें कि कार्य क्षेत्र में आपको महिलाओं से धन लाभ मिलता दिख रहा है। जी हाँ, यदि आपको आंखों से संबंधित कोई समस्या है तो उसमें आपको डॉक्टरी सलाह अवश्य लेनी है, नहीं तो वह समस्या बढ़ सकती है। और आप अपनी संतान को विदेश से शिक्षा ग्रहण करने के लिए भी थोड़ा भेज सकते हैं। जो लोग इस समय में प्रेम जीवन जी रहे हैं, जो दाम्पत्य जीवन का आनंद ले रहे हैं, वह अपने साथी को परिवार के सदस्यों से भी मिलवा सकते हैं और दाम्पत्य जीवन वाले लोग कहीं घूमने फिरने भी जा सकते हैं। यदि माताजी से कोई विवाद विवाद हो तो आपको उसे बढ़ाना नहीं है, नहीं तो उन्हें आपकी कोई बात बुरी लग सकती है। आप अपने मित्रों के साथ किसी पार्टी में सम्मिलित हो सकते हैं और आपके लिए यह समय जो है सुखद परिणाम लेकर आएगा। आपको काम से संबंधित कुछ यात्रा पर जाना पड़ सकता है, लेकिन यदि आप किसी प्रॉपर्टी में निवेश करेंगे तो वह आपके लिए लाभदायक रहेगा।
वही व्यापार कर रहे लोगों को लाभ के अवसर मिलते रहेंगे, जिन्हें पाकर वह अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में सफल रहेंगे। आप अपना कुछ धन दान पुण्य के कार्यों में भी लगाएंगे, लेकिन जो लोग राजनीति की दिशा में कार्य करते हैं उन्हें सावधान रहना होगा, क्योंकि उनके शत्रु उनकी छवि खराब करने की पूरी कोशिश कर सकते हैं। तो आपके लिए मित्रों सबसे बड़ी खुशखबरी यह भी है कि कोई रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा, जो आपकी आर्थिक स्थिति में चार चांद लगा देगा। क्योंकि मित्रों आप परिवार के किसी सदस्य के विवाह से संबंधित फैसले को भी ले सकते हैं, जिसमें आपको वरिष्ठ सदस्यों से सलाह मशवरा करके लेना बेहतर रहेगा। संतान को सामाजिक कार्य करते देख आपके मन में प्रसन्नता होगी। आपके परिवार में किसी पूजा पाठ आदि धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है, जिनमें परिजनों का भी आना जाना होगा। लेकिन आपको अपने व्यापार की ओर भी ध्यान देना होगा, नहीं तो वहां आपको मन मुताबिक लाभ नहीं मिलेगा। जो लोग किसी से धन उधार लेने की सोच रहे हैं तो उन्हें भी आसानी से मिल जाएगा। और मित्रों आपके लिए कुछ चिंताग्रस्त रहने वाला भी रहेगा यह समय। यदि आप किसी शारीरिक समस्या से परेशान हैं तो उसके कष्टों में वृद्धि हो सकती है। लेकिन आपको अपने ससुराल पक्ष के व्यक्तियों से बातचीत करते समय अपने मन की बातों को साझा करने से बचना होगा, नहीं तो वह उसका गलत फायदा उठा सकते हैं। जो लोग अपने धन को निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो उन्हें किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह मशवरा करके निवेश करना बेहतर रहेगा। मित्रों आपको अपनी संतान की संगति की ओर भी ध्यान देना होगा कि वह किसी गलत संगति की ओर तो नहीं जा रहे हैं। जो लोग घर से दूर नौकरी में कार्य करते हैं वह अपने परिवार के सदस्यों से मिलने भी आ सकते हैं। और ऐसे में मित्रों आपको अपनी चतुर बुद्धि से अपने शत्रुओं को मात देने में कामयाब रहेंगे। इसलिए आपको अपनी आंख कान दोनों खुले रखकर कार्य करना होगा। पिताजी को कोई स्वास्थ्य समस्या हो सकती है जिसमें आपको डॉक्टरी परामर्श अवश्य लेना होगा। आप अपने जीवन साथी से किए हुए वादों को पूरा करते हुए नजर आएंगे। आप उनके साथ कुछ समय अकेले में व्यतीत करेंगे और विद्यार्थियों को परीक्षा में कठिन परिश्रम के बाद ही सफलता मिलती दिख रही है। परिवार में छोटे बच्चे आपसे कुछ फरमाइशें कर सकते हैं जिन्हें आप पूरी करते भी नजर आएंगे। और कार्य क्षेत्र में आपको सावधान रहना होगा क्योंकि आपके शत्रु आपके कुछ बनते हुए कामों को बिगाड़ सकते हैं। अब यहाँ पर बात की जाए शत्रुओं से कैसे सावधान रहें, तो इनका एक ही उपाय है, चारों तरफ पैनी नजर रखें। मित्रों आपको बता दें कि विदेश से व्यापार कर रहे लोगों को अचानक से धन संबंधित लाभ मिलता दिख रहा है। यदि किसी यात्रा पर जाएंगे तो वह भी आपके लिए लाभदायक रहेगी।
लेकिन उसमें आपको अपने स्वास्थ्य की ओर ध्यान देना होगा। यदि पेट से संबंधित कोई समस्या है तो आपको खान पान से परहेज रखना होगा। साझेदारी में यदि आपको व्यापार करने से मन मुताबिक लाभ मिले तो आप अवश्य करें और परिवार में यदि कोई सदस्य विवाह योग्य तो उनके लिए कोई बेहतर अवसर भी आ सकता है। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मित्रों कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। और मित्रों, दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए वह जो स्क्रीन पर लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा और पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल से आप सभी मित्रों अभी जुड़ जाइएगा।